badalte mausam में शरीर का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो अभी बारिश जा नहीं रही है और सर्दियाँ आई नहीं हैं, तो ऐसी recipe लेकर आई हूँ मैं आज जो इन मौसमी बीमारियों से हमें बचाने में मदद करेगी। इस recipe में जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने काम में लिए हैं सभी फ़ायदेमंद हैं और बच्चों से लेकर के बड़ों तक सभी इसको खा सकते हैं। आज हम इसे बिना चीनी के बनाएंगे और ये वेट लॉस में भी बहुत मदद करती है, स्वाद में बहुत बढ़िया है और सेहत से भरपूर है। तो recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ Like Share कर दीजिएगा और Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिए हैं पंद्रह सोलह बादाम, मिक्सर जार में डाल देंगे। और लिए हैं मैंने यहाँ पे छुहारे यानी सूखे खजूर, ये मैंने पाँच लिए हैं, इनके बीज निकाल दिए हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एक खोपरा गिरी लिया है, उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए हैं। ज़्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। और पाँच ही मैंने अखरोट लिए हैं, इनके, अ, गिरी निकाल ली है और इनको हम सूखा ही पीस लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा दरदरा रहता है क्योंकि छुहारे अच्छे से पीस नहीं पाते हैं। तो बस अब निकाल लेंगे इन्हें एक बोल में और इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा दूध ताकि ये अच्छे से भीग जाएं। तो यहाँ मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया है, पहले से उबला हुआ दूध है, ठंडा किया हुआ, गर्म दूध नहीं है। तो इसको इसमें सोक कर देंगे, ज़रूरी नहीं है वन फोर्थ कप इतना लेना है दूध कि अच्छे से इसमें डूब जाए। अब लिए है मैंने एक कप मखाना, आप कोई भी कटोरी या कुछ भी सेट कर लें, उसके हिसाब से सारा मेजरमेंट कर लें। तो देखिए मखाना बहुत healthy होता है, सुपर फूड होता है। मेरी हर recipe में मैं बताती हूँ कि सुपर फूड है मखाना, अपनी डेली डाइट में ज़रूर इसे शामिल करें आप। तो ये सेक लिए हैं मैंने, सेके इसलिए हैं ताकि एक तो स्वाद बढ़िया हो जाता है, दूसरा पीसने में आसानी रहती है क्योंकि ये क्रिस्प हो जाते हैं तो आसानी से पीस जाते हैं। अभी बारिश का मौसम है तो नमी के कारण पीसना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, वरना आप इसे, अ, बिना सेके हुए भी ले सकते हैं। अब कढ़ाई गरम है, उसी में डाल देते हैं एक छोटा चम्मच घी और ये है दलिया। दलिया वही जो हम यूज़ करते हैं, जिसको आप लापसी भी कहते हैं या फिर broken wheat जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ये वही है गेहूं का टूटा हुआ, अ, जिसको टुकड़ा जो बोलते हैं वही है। तो बस ये बहुत healthy होता है क्योंकि इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है जो कि हमारे डाइजेशन के लिए अच्छा होता है और डाइजेशन अच्छा होगा तो हमारी बॉडी वैसे ही फिट रहेगी। तो इसको बस लो फ्लेम पे हमें सेकना है। तो देखिए ब्राउन हो चुका है ये, तो इतना हमें सेकना है। धीमी धीमी आंच में इसको सेकिए आप, बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो इस तरह से इसको सेक लेंगे, बस इसको हटा देंगे गैस से। और अब ले रही हूँ मैं एक पैन, उसमें डाल रही हूँ आधा कप गुड़। आज गुड़ से बनाएंगे, चीनी नहीं डालेंगे। और इसी में डालूंगी मैं यहाँ पे सवा कप पानी, यानी one plus one fourth cup पानी डालेंगे इसमें और इसे मेल्ट होने तक उबाल लेंगे। जितना दलिया लिया है उतना ही गुड़ लेना है। और वन फोर्थ कप पानी मैंने एक्स्ट्रा इसलिए लिया है क्योंकि हमने जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं उसके लिए भी थोड़ा पानी चाहिए, वरना डबल पानी यूज़ कर, किया जाता है दलिए में।
तो देखिए ये अच्छे से उबल चुका है, मेल्ट हो चुका है सारा गुड़। तो अब इसको छान लेंगे क्योंकि गुड़ में थोड़ी बहुत इम्प्योरिटी रहती है, थोड़े बहुत छोटे छोटे कंकर रहते हैं, आप देख सकते हैं। तो मैंने इसे छान लिया है, इसको रख देते हैं। फिर से मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पे, उसमें डाल रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच बेसन। बेसन में भी बहुत ज़्यादा Protein और फाइबर होता है जो कि डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। दलिया और बेसन दोनों में ही मैग्नीशियम होता है जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और हमारी मसल्स के दर्द से आराम पहुंचाता है। तो देखिए मैंने इसको थोड़ा सा भून लिया है, एक डेढ़ मिनट तक, ज़्यादा नहीं भून रही हूँ क्योंकि अब मैं इसमें डाल रही हूँ दलिया। ये दलिया पहले से भुना हुआ है लेकिन हम इसे बेसन के साथ फिर से भुनेंगे और साथ में घी डालेंगे क्योंकि घी डालने से जो इसका जो फ्लेवर आएगा वो और भी बढ़िया आएगा। तो जब घी में जब बेसन भूनते हैं तो वैसे ही बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो बेसन एक तो healthy भी होता है, दूसरा इस recipe का स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो अब घी के साथ इसको भुनेंगे हम आ, दो मिनट तक, ज़्यादा नहीं भुनेंगे। दलिया ऑलरेडी भुना हुआ है और घी कम लग रहा था तो मैं एक चम्मच और डाल रही हूँ इसमें। तो अभी देखिए सभी जगह बारिश हो रही है और कई मौसमी बीमारियाँ फैलती जा रही हैं, तो हमें अपनी बॉडी को इतना ताकतवर बनाना है, यानी अपनी बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाना है ताकि जो इन बीमारियों से लड़ सके। तो आज की recipe वही है। इसमें मैंने जो भी इंग्रेडिएंट डाले हैं, जैसे मखाना है, बादाम है, अखरोट है और खजूर है, मतलब छुआरा है, सभी में बहुत सारे Vitamin होते हैं, मिनरल्स होते हैं, Protein रिच है, मैग्नीशियम होता है, सभी कुछ है जो कि बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो देखिए जो बादाम का जो हमने वो पाउडर था उसको दूध में भिगोया था, बस वही डाल रही हूँ मैं अब। काफ़ी देखिए उसने सारा दूध को सोख कर लिया है और इसमें डाल देंगे अब और इसे फिर से सेकेंगे जब तक कि ये जो हमारा पेस्ट है ये सूख नहीं जाता, इसका पानी सूख नहीं जाता है। दो से ढाई मिनट लगेंगे, फटाफट से सूख जाएगा। तो नीचे लग सकता है क्योंकि हमने इसमें बादाम को पीसा है तो बादाम नीचे लगेगा, तो आप लगातार इसे चलाते रहें। ये recipe आप बच्चे से लेकर बड़ों तक सभी को दे सकते हैं, सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ऐसा नहीं है कि बड़े ही खाएं, छोटे ना खाएं, सभी खा सकते हैं। डायबिटीज़ वाले पेशेंट भी इसे खा सकते हैं क्योंकि हमने आज इसे गुड़ से बनाया है। दूसरा दलिया और बेसन जो है दोनों ही शुगर को बढ़ने से रोकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मखाना जो हमने दरदरा पीस लिया है। इसे डाल के एक मिनट और सेकेंगे इसे। अब मखाना भी आप जानते हैं कि इसमें बहुत सारे गुण होते हैं, Iron होता है, Calcium होता है, Protein होता है, फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। ये तो हर तरह से बहुत healthy है। देखिए मखाना भी अच्छे से सिक चुका है और एक ये प्रीमिक्स तैयार हो गया है। आप इसे कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं, एयर टाइट कंटेनर में, और फ्रिज में रख लें। जब भी आपको खाना हो आप इसमें गुड़ वाला पानी डालें और कोई भी फ्लेवर के लिए इलायची वगैरह डाल करके आप तैयार कर सकते हैं। ये प्रीमिक्स तैयार हो चुका है। अब देखिए, अब मैं डाल रही हूँ गुड़ वाला पानी जो हमने तैयार किया था और साथ में डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर और एक चीज़ और डाल रही हूँ मैं, ये है सौंठ का पाउडर, यानी कि जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है, बहुत हेल्दी होता है। सर्दियों में तो इसे खाया ही जाता है, लेकिन आप इस तरह बारिश के मौसम में भी खाएंगे तो ये आपको जैसे मौसमी बीमारियां होती हैं, सर्दी जुकाम, गला में कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप उसके लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आप चाय में डाल के भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो बस अब इसे मिक्स कर देंगे और ये थोड़ी देर में सारा दलिया जो है इस पानी को सोख कर लेगा। तो ये देखिए अब बड़े-बड़े बबल्स बनने लगे हैं, छींटे लगने लगे हैं काफ़ी। तो अब क्या करेंगे, हम इसे ढक देते हैं ताकि अच्छे से पक जाए और सारा पानी जो है इसका वो सूख जाए, ये एब्जॉर्ब कर ले और दलिया अच्छे से पक जाए। चलिए मैं ढक देती हूँ इसको, बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे, बीच-बीच में हिला लेंगे। करीब इसको चार से पाँच मिनट लगेंगे। ये देखिए अब सारा जो पानी है वो एब्जॉर्ब कर लिया है दलिए ने, घी छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं किनारों पे आ चुका है। तो इस वक्त आप चाहें तो कटे हुए ड्राई फ्रूट्स यहाँ डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमने ऑलरेडी बादाम वगैरह सब कुछ इसमें डाला हुआ है और बहुत ज़्यादा रिच हो जाएगा ये, इसलिए बस अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच पॉपी सीड्स यानी खसखस। इससे बहुत टेस्ट भी बढ़ जाएगा, तो जब मुंह में आते हैं ना ये बीज तो बहुत अच्छे लगते हैं और हेल्दी भी बहुत होता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया recipe है। आप इसे डेली खाएं, लेकिन सिर्फ दो चम्मच ही खाएं क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी अच्छी ऐसी चीज़ें डाली हैं जो कि ज़्यादा नहीं खाई जा सकती हैं। तो अभी मौसम ऐसा सर्दियों वाला नहीं है, बदलता मौसम है, तो आप सिर्फ दो चम्मच खाएं सुबह-सुबह और साथ में दूध ले लें एक कप, तो ये आपको पूरे दिन आपको एनर्जी देगा, बीमारियों से भी बचाएगा। अब ऊपर से मैं गार्निश कर रही हूँ इसे बादाम और किशमिश और थोड़े से मैंने ये पम्पकिन सीड से इसे गार्निश किया है। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है और टेस्ट में बहुत लाजवाब है और हेल्दी तो है ही। तो आप इसे डेली खाएं, बना के रख लें। आप इसे बना के आप फ्रिज में रख सकते हैं और वैसे बाहर भी रखेंगे तो ये ख़राब नहीं होगा, चार पाँच दिन तक तो आप इसे रख सकते हैं। तो डेली दो चम्मच खाएं, एक कप दूध पी लें, आप पूरा दिन तरोताज़ा महसूस करेंगे और, और थकान, आलस और जो बदन दर्द रहता है इस मौसम में, उससे भी आपको बहुत आराम मिलेगा। तो recipe अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं आपसे, तब तक के लिए बाय।